पाप से डरो, पाप करके मत डरो। अब पाप कर दिया, महाराज जी क्या उपदेश दे रहे हो? हाँ, पाप कर दिया तो भोगने के लिए तैयार रहो। क्यों? क्योंकि जो पाप किया है मैंने वो मुझे फल देगा ही। अब नया पाप मत मानो। आप अब, अब रो रहे हो, पाप के उदय में रो मत। पाप के उदय में रोना नहीं है, क्योंकि जो अपन ने किया है वही तो फल दे रहा है। तो पाप की क्रिया से डरना है, पाप के फल से, और पाप करके नहीं डरना है। पाप से डरो, पाप की क्रिया से डरो, दो से डरो, और पाप के फल से और पाप करके मत डरो। सीधी सीधी बात। तब आप नवीन कर्म का बंध नहीं करेंगे। आपने देखा होगा, चाहे श्री कृष्ण भी हैं, है ना, अंजना, यहीं का उदाहरण ले लो, अंजनगिरी में बैठे हो आप लोग, तो अंजना ने कभी किसी को दोष नहीं दिया। उन्होंने अपने पति को एक बार भी नहीं कोसा, 22 साल तक मुंह से नहीं बोला, लेकिन कभी यहाँ तो 22 घंटे नहीं बोले तो तलाक देने वहाँ, अ, कोर्ट में चले जाएंगे कि क्यों मेरी तरफ नहीं देखा आपने 22 घंटे तक। वहाँ 22 साल की बात बोल रहा हूँ। और पिता दरवाजा बंद कर लिया, बोलो, फिर भी कभी किसी को उन्होंने कोसा नहीं, दोष नहीं दिया, क्योंकि वो जानती थी कि ये मेरे पाप का फल है, जानती थी। और बताया भी, पद्म पुराण पढ़ लो, पढ़ी रही है, है ना। पद्म पुराण में स्पष्ट आया कि पूर्व भव में कुछ समय के लिए प्रतिमा का अनादर किया था, तो ये हाल हुआ उसका। यहाँ पर तो यहाँ पर भी पाप के फल से नहीं डरना, पाप करके नहीं डरना। उसके बाद में जो है उसको स्वीकार कर लो। कल मैंने कहा था आप लोगों से कि पाप से बचना और पाप को त्यागना, ठीक है ना। पाप से बचने के लिए धर्म मत करो, पाप त्यागने के लिए धर्म करो। क्या बोला? पाप से बचने के लिए धर्म मत करो, पाप को त्यागने के लिए धर्म करो। पाप से बचेंगे लेकिन उसमें आपके पाप कटेंगे नहीं। जो न, पुराना जो संचित है, यहाँ पर संचित पाप की बात मैंने पहले ही भूमिका उत्थाने का बताई थी कि जो संचित पाप है उसको काटना है, क्योंकि पाप का त्यागना और पाप का काटना ये भी दो अलग अलग बात है, ठीक है ना। पाप का त्याग तो कर दिया, लेकिन पाप को काटा कहाँ? आपने नियम ले लिया कि ये नियम है मेरा, अब मैं रात्रि भोजन नहीं करूंगा, जो अभी तक किया था उसका कौन भोगेगा? बोलो ना।
आपने त्याग कर दिया आज कि हमने पाप का त्याग कर दिया महाराज जी, आज से रात्रि भोजन नहीं करेंगे, तो ये त्याग कहलाया। वो काटना भी तो है, जो पीछे पहले डिपॉजिट है उसको भी अपने अकाउंट में है। इसलिए होता क्या है, बड़ी विडंबना है, आचार संहिता केवल चुनाव में लगती है। तो आचार्य श्री जी के पास में नेमावर में, जो इंदौर में रहती है ना ताई, क्या नाम, सुमित्रा महाजन, वो आई तो सुमित्रा महाजन बोली कि आचार्य श्री जी आशीर्वाद दें और जो है आपके हमें आचार संहिता लग गई है और अब चुनाव में जो है हम खड़े हुए हैं। आचार्य श्री जी बोलते हैं क्या दो महीने के लिए आचार संहिता है क्या? फिर चार साल और दस महीने के लिए अनाचार संहिता लग जाती है क्या? बोलो, आचार संहिता क्या दो महीने के लिए है क्या? फिर बाकी दिन अनाचार संहिता। इस अनाचार संहिता के द्वारा ही पाप की का बंधन हो रहा है। बस ये हमारे मन में आ जाए कि प्रतिपल आचार संहिता है, हमेशा आचार संहिता है, हम चाहे कहीं पर भी हों। मैंने बात की शुरुआत ही वहीं से की थी कि चाहे घर में हो, जितनी देर मंदिर में रहेंगे उतनी देर आचार संहिता, उतनी देर लड़की की तरफ नहीं देखेंगे तो भैया पाप हो जाएगा, उतनी देर कोई गलत काम नहीं करेंगे तो पाप हो जाएगा। बाहर जाते ही पाप है, बोलो, बाहर जाते ही अनाचार, वो आचार संहिता नहीं है क्या? आप हमारे संपर्क में जितनी देर हैं उतनी देर तो आप पाप का त्याग किए हुए। अभी किसी को गुस्सा नहीं आ रहा है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन घर पर भी तो नहीं आए, वो भी वहां पर भी तो आचार संहिता लागू करो। आप यहाँ पर तो आचार संहिता कर लिए, केवल मंदिर में और गुरुओं के पास में या जिनवाणी पढ़ते हैं, स्वाध्याय करते हैं, उतनी देर तो हम आचार संहिता लागू है, बाकी देर बाकी देर भी पाप को आपको बचना होगा, आपको वो त्यागना होगा, तभी हमारा पुराना संचित पाप कटेगा, अन्यथा नहीं कट पाएगा। राजा श्रेणिक का भी अभी श्रेणिक चारित्र का स्वाध्याय एक दो दिन में पूर्ण होने वाला है, वह भी चल रहा है। उसमें राजा श्रेणिक का एक कथानक आता है कि राजा श्रेणिक ने अज्ञानता की अवस्था में यशोधर मुनिराज पर सर्प डाल दिया, नरक का बंद हो गया। वो रोने लगा फूट फूट के, भगवान मुझे बचा लो, मैं नरक नहीं जाना चाहता और सब काम कर लूंगा, आप जो बोलेंगे वो नियम लेने के लिए तैयार हूं, लेकिन नरक नहीं जाना चाहता। लेकिन कहते हैं ना कि जिसकी जैसी एक बार बांध लिया ना तो तुम अब कितना ही रो, पाप करने से डरो और पाप के फल से, पाप करके मत डरो, पाप करने से डरना है। बस वही था, तीन काम कर ले, समझाने की दृष्टि से होता है, हमारे पास में भी कोई आता है तो ऐसा ही बोलते हैं, तो वहां पर दिया कि तीन काम कर लो। श्वेतांबर के उधर भी आती है कथा, उनमें से कोई सा भी एक कर लो, चलो कौन बनेगा करोड़पति में होता है ना जैसे, तो फिफ्टी फिफ्टी वाला, तीन में से कोई एक कर लेना, तुम नरक नहीं जाओगे। कौन कौन से काम है? पहला काम है कि तुम्हारी जो दादी है वो आज तक मेरे दर्शन को नहीं आई, बस उसको दर्शन करा दे। दूसरा, दूसरा है कि तुम्हारे यहाँ जो दासी है वो दासी भी मेरे दर्शन को, अ, दर-, दासी ने आज तक कभी अपना द्रव्य दान में नहीं दिया, तो वह एक अपने तरफ से कोई दान दे दे। और तीसरा है कि तुम्हारे यहाँ काल सौटित नाम का एक कसाई रहता है, वो प्रतिदिन 500 भैंसों का वध करता है, एक दिन के लिए उसका वध रुकवा दे। इन तीन काम में से कोई भी एक काम कर ले, तुम नरक नहीं जाओगे। बहुत तीनों काम मेरे लिए, राजा हूँ, चुटकी के काम है, सोचा पहले दादी को ही दर्शन करवा दूं। तीन काम तो याद रहेंगे ना, तीन कौन कौन से बताए? दादी को दर्शन, दासी से दान और काल सौटी कसाई से हिंद, एक दिन की हिंसा का विराम। अब वो आया, दादी को अपने रथ में बैठा के वन विवाह, विहार के नाम से ले जाने लगा, और वन में जैसे ही जाने लगा रथ, तो दादी खुश और दोनों बातें कर रहे हैं। इतने में देखा ये वन बहाने, वन विहार के बहाने मुझे महावीर के समोसरण की तरफ लेके जा रहा है, इधर तो महावीर का समोसरण लगा हुआ है। बस आओ देखा न ताओ, रथ के अंदर जो तक-, तटुआ होते हैं, जो एक सरिया जैसा, वो तटुआ थे, उन दोनों तटुआ को निकाले और दादी ने अपनी दोनों आंखें फोड़ ली। हमेशा हमेशा के लिए वो अंधी होना स्वीकार, लेकिन उस महावीर के दर्शन नहीं करूं। दूसरा, दासी को दान, दासी से दान कि तुम्हें आज दान करना है, राजा का आदेश है। दान की करने के लिए जैसी तैयार हुई, दान दे रही थी, बोलती है मैं दान तो दे रही हूँ, लेकिन राजा का दबाव है इसलिए मैं दान दे रही हूँ। ये भी दान नहीं कहलाएगा, स्वच्छाति सर्वदानम। फिर आगे तीसरा जो है, वहाँ पर काल सोटी को एक दिन के लिए वध रुकवा दो। वध रुकवाने की बात आई तो एक दिन वो नहीं माना, नहीं माना तो राजा के सेवक कोतवाल गए और पकड़ के उसको जेल में बंद कर दिए। बोले एक दिन जेल में बंद रहेगा तो फिर कहाँ से मारेगा। वो जेल के अंदर भी इतना मैल उसके शरीर पर चढ़ा हुआ था, कभी नहाया ही नहीं। वो मैल की बत्तियां बना बना के और उनके 500 भैंसे बनाए और उनको अलग कर रहा है। आटे की मुर्गी कहानी याद कर लेना, जो लैपटॉप पर मोबाइल पर जो कार्टून और ये देखते हैं ना, उनको किस प्रकार का दोष लगता है हिंसा का, ये इस कहानी से है कि वो उन आ, मतलब जिसको बोलते हैं ना भाव हिंसा, हाँ, ये भाव हिंसा है। उसने तुरंत 500 भैंसे बनाए और उनको मारकर अपना जो प्रण था वो पूरा किया। तीनों काम में से एक भी काम नहीं हो पाया, क्योंकि नरक जाना अनिवार्य था। पाप का फल भोगना ही पड़ेगा, भोगना ही पड़ेगा। ये तो छोड़ो, आचार्य श्री जी का संस्मरण याद आ गया आप लोगों के पुण्य से कि आचार्य श्री जी, समय तो हो गया, आचार्य श्री जी जो है आपके एक दिन सवेरे सवेरे शुद्धि करा रहा था, तो देखा आज आचार्य श्री जी के पाँव में एक बहुत लंबी लाइन यूं लगी हुई। तो ये लाइन कैसे है? तो ये लाइन किसी ने रात में वैयावृत्ति कर रहा होगा तो वो खींच गया, तो वैयावृत्ति करके वो तो पुण्य कमा रहा है और आचार्य श्री जी का भी पुण्य है, तभी तो वैयावृत्ति आ रहा है। लेकिन वो जो बिल्कुल लाइन हो गई है वो उसके नाखून की निशानी थी, बिल्कुल वो नाखून पूरा खून ब्लड यानी वहां पर जमा हुआ था। तो ये तो वो भी, ये भी भोगना ही पड़ेगा, कैसा ही कर लो। पुराना पुण्य के साथ में पाप भी अपना फल कहीं कहीं तो दे ही देता है। इस प्रकार से अपन को पाप के फल से और पाप करके डरना नहीं है, आज का यही है। और इसके लिए क्या करें? इसलिए धीरे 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 सुधरना है। सुधरना या बदलना ही साधना है। सबसे अच्छा कोटेशन है, निरापद सागर जी अपने कमरे में लिखाए हुए थे ना, सुधरना या बदलना, तो सुधरना ही साधना है। जितना जितना सुधरोंगे, कौन कहता है इस पंचम काल में मोक्ष नहीं है? अरे मैं छाती ठोक के कहता हूं इस पंचम काल में भी मोक्ष है और यहीं से मोक्ष है। बोलो मुक्ति है, जाना चाहते हो डॉक्टर साहब? जाना चाहते हो? हाँ, जितना जितना आप अपने दोष, दुर्बलताओं और दुर्गुणों से जितना जितना आप दूर होते जाएंगे, उतना उतना मुक्ति के करीब होते जाएंगे, उतना उतना मुक्ति के पास होते चले जाएंगे। ये मुक्ति तो है, दोषों से मुक्ति, दुर्गुणों से मुक्ति, दुर्बलताओं से मुक्ति, तो दुखों से मुक्ति अपना आप ही हो जाएगी। एक न एक दिन दुखों से मुक्ति हो जाएगी। आ, आज का यह हाइकू लेकर अपनी वाणी को विराम दूंगा कि पीछे भी देखो पिछलग्गू न बनो, पीछे भी देखो पिछलग्गू न बनो, पीछे रहोगे। अर्थ बहुत सरल है कि पीछे देखना है हमें, जो हमारे पूर्वज हुए हैं, जो हमारे आचार्य हुए हैं, जो हमारे तीर्थंकर हुए हैं, उनको देखो। पाश्चात्य संस्कृति के पिछलग्गू मत बनो, नहीं तो पीछे रहोगे। इसलिए पीछे न रहें, हम भी आगे बढ़ें और आगे बढ़ते चले जाएं और पापों से बचें। इसी भावना के साथ में अपनी वाणी को विराम देता हूं। बोलिए अहिंसा परमो धर्म। आप लोग मिठाई भी खाते हो और दवाई भी खाते हो, खाते हो ना? मिठाई कितने कैसे खाते हो?
बड़े चाव से खाते हो और दवाई बचाव के लिए खाते हो। मिठाई बड़े चाव से खाई जाती है और दवाई बचाव के लिए खाई जाती है। बस संत कहते हैं जीवन में भी कोई अच्छा कार्य आए तो मिठाई समझ कर करना और बुरा कार्य आए तो दवाई समझ कर कर लेना, आपका जिंदगी सार्थक हो जाएगी। क्योंकि अच्छा कार्य पूरा मन लगा के करो और बुरा कार्य करना पड़े। कल इसी आशय की बात मैंने की थी। पाप और पाप की क्रिया से डरना और पाप के फल और पाप करके मत डरना। पाप करके मत डरना, क्योंकि अब कर ही दिया है तो अब उसका फल भोगने के लिए तैयार हो जाना। आगे पाप मत करना बस। लेकिन जो आपने किया है उसका फल तो अपन को, मैंने किया है तो मुझे ही उसका फल भुगतना पड़ेगा। आज उससे और आगे चलते हैं। सामायिक पाठ में आचार्य अमित गति भगवान कह रहे हैं कि किसान बीज बोता है तो सबसे पहले क्या होता है? खरपतवार उठती। वो पौधा अंकुरित नहीं हुआ उसके पहले तो खरपतवार हो गई। समझ में? हाँ ठीक है, खरपतवार हो गई। और उसके अलावा जब कोई आप लोग नियम लेते हो ना तो उसकी परीक्षा शुरू हो जाती है। अभी तक कुछ नहीं हो रहा था, जैसे ही आपने नियम लिया तो परीक्षा शुरू। संकल्प लेते हैं, मन में विकल्प उठना शुरू हो जाते हैं। संकल्प नहीं लिए थे तो विकल्प नहीं था। महाराज, हमारे महाराज ध्यान कराते हैं ना, तो ध्यान कराते हैं, ऐसे विचार नहीं आते। और वो जैसे ही बैठते हैं तरह तरह के विचार, माला फेरने बैठते हैं, तरह तरह के विचार क्यों आते हैं? क्यों आते हैं? क्योंकि हमने दोषों में जीने के आदी हो गए। हम अपने चारों तरफ दोष ही दोष तो करते हैं। 24 घंटे में से अपन कितनी देर धर्म ध्यान करते हैं और कितनी देर आर्त और रोध ध्यान करते हैं, तो वही वो विचार आएंगे ना, आपके नहीं मेरे भी। मैं भी बैठता हूँ तो पहले थोड़ी देर के लिए तो वही आते हैं, फिर उनको हटाना होता है। हम लोग क्या करते हैं, उनसे drop, stop it, avoid it. मैंने बोला था ना निषेध, परसों मैंने कहा था निषेध, नियंत्रण, नियम, तब शुद्धि होगी। पहले आपको निषेध करना, अवॉइड it, फिर नियंत्रण, स्टॉप it, फिर उसके बाद में नियम। हाँ, अब हम संकल्प ले लिए, तब आप शुद्धि और फिर सिद्धि की अवस्था को प्राप्त हो जाए। यही क्रम है, हर इंसान के लिए यही क्रम चलेगा। तो आज आचार्य भगवंत यहाँ कहते हैं कि वो दोष कितने प्रकार से हमारे अंदर में प्रवेश कर जाते हैं। कोई भी हम संकल्प लेते हैं, कोई भी हम पर, आ, एग्जाम में बैठना शुरू होते हैं तो एग्जाम में बैठते ही चार प्रकार के जो दोष हैं वो प्र-, प्रत्येक व्यक्ति के साथ में हैं, वो हैं, और उनकी परिभाषा भी क्या है वो अगले चरण में है। अपन दोनों आठवें और नौवें जो कारिका है उसका उच्चारण कर लें। फिर अतिक्रमम यद्विमतेर्व्यतिक्रमं जिनातिचारं सुचरित्रकर्मणः व्यदामनाचारमपि प्रमादितः प्रतिक्रमं तस्य करोमि शुद्धये। अब पहले मैं बोलूंगा, आपको दोहराना एक एक चरण। अतिक्रमं यद्विमतेर्व्यतिक्रमं जिनातिचारं सुचरित्रकर्मण व्यदामनाचारमपि प्रमादितः प्रतिक्रमं तस्य करोमि शुद्धये। यहाँ पर अतिक्रम यद विमतेर व्यतिक्रम जिनातिचारम सुचरित्र कर्मणः, यानी हे भगवान, जिन में से निकाल लेंगे, हे जिन, हे जिनेंद्र भगवान, आपने इंद्रियों को जीत लिया है। सुचरित्र कर्मणा है, मैं उत्तम चारित्र का धारी होने के बाद में भी अपने आप में मैं चारित्र में आगे बढ़ना चाहता हूँ या मैं बढ़ चुका हूँ, मैंने उसको अंगीकार किया है, फिर भी मैं विमते दुर्बुद्धि है ना, आया था ना दुर्धिया, ऐसे ही दुर्मुद्धि या प्रमादत है, ये पंचमी है, तो प्रमाद के द्वारा या तो मेरी मति खराब हो जाती है, क्या करूं, या प्रमाद आ जाता है, थोड़ा सा भी एयर कंडीशन में बैठता हूं और मेरी फेयर कंडीशन हो रही है, पुअर कंडीशन हो जाती है। फेयर कंडीशन तो होती नहीं, वो पुअर कंडीशन हो जाती है, इसलिए एयर कंडीशन में नहीं बैठना। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि उत्तम चरित्र का धारी होने के बाद में भी मैं दुर्बुद्धि और प्रमाद से किस प्रकार से दोषों में, दोष चार प्रकार के बता रहे हैं, अतिक्रम से, व्यतिक्रम से, अतिचार से, अनाचार से मैं नीचे गिर जाता हूं। उस अतिक्रम, व्यतिक्रम, अतिचार और अनाचार की शुद्धि के लिए क्या करता हूं? प्रतिक्रमण करता हूं। यहां पर आया ना, प्रतिक्रमम तस्य करोमि, तस्य कस्य, अतिक्रमस्य, व्यतिक्रमस्य, अतिचारस्य, अनाचारस्य, इन चारों की शुद्धि के लिए क्या करता हूं?
क्या करता हूं? मुझे सुनाई धीरे देता है। हाँ, प्रतिक्रमण करता हूं। अपन लोग प्रतिक्रमण करते हैं ना। अब ये अतिक्रम, व्यतिक्रम, अतिचार, अनाचार क्या है? अगली कारिका में खुद आचार्य श्री बता रहे हैं, क्यों हमारे से पूछ रहे हो आप? तो उनसे ही अपन बात कर लेते हैं। अगली कारिका एक और ले लेते हैं। क्षतिम मन शुद्धि विधेरतिक्रमम व्यतिक्रमं शील व्रतेर्विलंघनम प्रबोतिचारं विषयेषु वर्तनम वदन्तनाचार निहा-, मिहाति सत्तताम वदन्तनाचार मिहाति सत्तनाताम। बहुत ही सुंदर इस कारिका के माध्यम से उन्होंने उन चारों दोषों के बारे में बता दिया। देखो, या तो प्रतिमाधारी आप लोग हैं, नहीं है तो आगे बढ़े, है ना। और कोई भी आप दुकान भी खोलेंगे तो ये दोष तो होते हैं। ये और बता दूं, ये चार चरण होते हैं। इन चार चरण में पहले चरण में स्टॉप कर लो अपने आप को। अतिक्रम क्या है, व्यतिक्रम क्या है, अतिचार क्या है, अनाचार क्या है। बहुत सरल अर्थों में आचार्य भगवंत ने यहाँ बताया। एक छोटा सा उदाहरण देके मैं अपनी फिर वाणी को विराम करूंगा कि क्षति मन शुद्धि विधेर व्यतिक्रम, यानी मन की शुद्धि में कमी होना। पाप सबसे पहले यहीं पनपता है। महाराज जी कहते हैं ना, सबसे पहले वो विचारों में ही आता है, बाद में वचन और हमारे काय से झलकता है। यहाँ जब तक नहीं आएगा ना, हमारा यहाँ माइंड में ये भेजा है ना, इसको यहाँ अनकॉन्शियस माइंड, इसमें बैठाना जरूरी है। तो यहाँ पर भी वही बताया, मन की शुद्धि में कमी आई, अतिक्रम। क्षतिम मन शुद्धि, मन की शुद्धि में क्षति हो गई, कमी आ गई, यही क्या है? विधेर अतिक्रम है। इसी की विधि का नाम तो अतिक्रम है। फिर व्यतिक्रम क्या है? तो व्यतिक्रम के लिए बता रहे हैं कि हे आ, शील व्रतेर विलंघनम, हमने जो व्रत लिए हैं, हमने जो शील धारण किया है, हमने जो सीमा बनाई है, हमने जो नियम लिया है, उस नियम की बाढ़ का त्याग करना। अभी तोड़ा नहीं है आपने, नियम तोड़ा नहीं। ब्रेड खाने का त्याग था, घर में ब्रेड लेके आ गया, ब्रेड खाई नहीं है, लाया है, क्यों लेके आया? उसको छुआ भी, उसको लेके भी आया। तो ये तो व्रत व्यतिक्रमम सील व्रतेर विलंघनम, यहाँ व्रत और सील की बाढ़ का त्याग करना, ये क्या है? व्यतिक्रम। क्या है? व्यतिक्रमम सील व्रतेर विलंघनम। हमने सील और व्रतों को लांग दिया, लांगा है अभी, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया है? व्यतिक्रम। पहले अतिक्रम, फिर व्यतिक्रम, थोड़ा आगे बढ़ गए। अब और आगे की स्थिति आ गई अतिचार और अनाचार। तो अतिचार क्या है उसके बारे में भी यहाँ पर अगले चरण में बता रहे हैं। प्रभोतिचारम विषये सुवर्तनम, मन में भारीपन महसूस होता है, है ना, विषयों में वर्तन कर जाना, हमेशा नहीं, कभी कभी, यदा कदा, ये अतिचार कहलाता है। क्या बोला? अतिचार, यानी प्रभो अतिचारम, हे प्रभो अतिचार क्या, अतिचारम क्या है? विषय सुवर्तनम। अब विषयों में आप प्रवृत्त हो गए, उसको आपने स्वीकार कर लिया, जाना नहीं था, छूना नहीं था, देखना नहीं था, ये सब, तो ये अपने पांचों इंद्रियों से, तो मन में भारीपन महसूस करते हुए दोष लगाना, ये क्या है? अतिचार। अतिचार लगने के बाद में हमारे मन में एक ग्लानि का भाव होता है, एक अंदर में हिल जाते हैं, आज मैंने ये क्या कर लिया। एक बार एक बच्चे को थोड़ा सा ढक्कन में पानी में थोड़ी सी वाइन मिला के पिलाई थी, लेकिन वो फूट फूट के रो रहा है, आज मैंने अपने जीवन को बर्बाद कर लिया, आज मेरा जीवन असफल हो गया, मैंने आज ये क्या कर लिया, कितना बड़ा अनर्थ कर दिया, मैंने अपने माता पिता के साथ धोखा कर लिया, मैंने अपने परिवार के साथ धोखा कर लिया। ये उसके मन में कचोटता है। ये क्या है? अतिचार। ले तो लिया, लेकिन दोष लगने के बाद में उसके अब मन में उसको हलचल मच रही है, जब तक वो प्रायश्चित नहीं होगा उसके मन में। और उसके आगे अनाचार क्या बोल रहे हैं? वदंत्यनाचार मिहति सत्यताम। अब वो उसी में आसक्त रहता है, उसी में रचपच गया। एक बार किया था कोई बात नहीं, अब बार बार कर रहा है उसी को ही। ये क्या हो गया? अनाचार। समझ में आ रहा है ना? एक उदाहरण दे रहा हूं छोटा सा, कि गाय का खेत की ओर देखना, गाय का खेत की ओर देखना, दूसरों के खेत की ओर देखना, ये क्या है? अतिक्रम। जो उसकी बाउंड्री वाल थी उस बाउंड्री वार में तार फेंसिंग में घुस जाना, ये क्या हो गया? व्यतिक्रम। अब मुंह घास के ऊपर मार दिया, ये क्या हो गया? खाना एक बार, ये क्या हो गया है? अतिचार। और वो किसान आया और एक लटकी मार रहा है तो भी नहीं भाग रही है, ये क्या हो गया? अनाचार। अतिक्रम, व्यतिक्रम, अत अनाचार, अतिचार और अनाचार। इसीलिए अतिचारों का प्रायश्चित है, अतिचारों को हमें छोड़ना है। अतिचार लगते हैं, आपका पूरा का पूरा तत्वार्थ सूत्र में पूरा अध्याय अतिचारों से बड़ा है। आठवां अध्याय में आपने पढ़ा, हर व्रत के पांच पांच अतिचार होते हैं। हर व्रत के बारह व्रत है ना, तो बारह व्रतों के पांच पांच अतिचार। कल चर्चा करूंगा इसके बारे में कि अतिचार के माध्यम से बचने के लिए हमें क्या करना है। व्रत जो है अभी वो टूटा है तो तुरंत उसको ले लो। आज दो हाइकू ये अभी लेके अपनी वाणी को या विराम कर दूं, या हाइकू अपन कल ले लेंगे, आज इतना ही रहने देते हैं। आचार्य श्री जी का एक संस्मरण छोटा सा सुना के अपनी वाणी को विराम कर देता हूँ कि आचार्य श्री जी अभी नेमावर में हम लोगों को प्रतिमा विज्ञान के बारे में पढ़ा रहे थे। तो देखो अतिचार और अनाचार में क्या अंतर है कि आप लोग पानी खींचते हो कुएं से, अभी सुबह सुबह चर्चा चल रही थी, तो कुएं से पानी खींचना है, समझ आ रहे? अब कुएं में आपने बाल्टी उतारी या जो भी हंडा वगैरह जो भी बर्तन आपने उतार दिया, अब जैसे ही पानी की बाल्टी भरी तो अब रस्सी पे जोर आता है ना, अब रस्सी थोड़ी पुरानी हो गई थी, रस्सी पुरानी हो गई थी, तो आपको आवाज आई चट चट, ये आवाज आ रही है। रस्सी तीन चार तुड्डियों से मिलकर बनी थी। अब जैसे जैसे आप खींच रहे हैं वो चट की आवाज आ रही है आपको, चट चट ये आवाज आ रही है। ये क्या है? अतिचार। क्या है? अतिचार। फिर भी आप सोच रहे हैं भैया धीरे धीरे होले होले खींच लो, खींचते जा रहे हैं खींचते जा रहे हैं, और जैसे ही आप बाल्टी को पकड़ने वाले थे इतने में वो रस्सी टूटी और चर पूरी की पूरी रस्सी टूट के नीचे चली गई, नीचे चली गई। वो नीचे जो चली गई है वो जो आवाज़ आई है क्या हुआ? अनाचार। वो जो चट चट की आवाज़ आ रही है वो तो है अतिचार, और जो टूटी गई पूरी की पूरी नीचे, अब गई भैंस पानी में, ये क्या हो गया? अनाचार। इसलिए अनाचार से ऊपर ऊपर की स्थिति अतिक्रम व्यतिक्रम, और अतिचार में हमें स्टॉप होना है, हमें रुक जाना है, तभी हमारा यह जीवन सार्थक होगा। अनाचार की स्थिति में हमें कभी भी नहीं पहुंचना है, ऐसी भावना अपनी बार बार बनाना है। इन दोनों कारिकाओं के माध्यम से आज अपन इतना ही रखते हैं। बोलिए अहिंसा परमो धर्म की, आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनि राज की।
चले जाएगी, ये मान के चलना। तो हम ध्यान रखना, भोजन बनाते वक्त तो क्या होना चाहिए, नमोकार मंत्र का पाठ होना चाहिए, भक्तामर का पाठ होना चाहिए। मुझसे पूछती है बहुत सारी महिलाएं, महाराज जी मैंने कहा क्या दिक्कत है, भक्ति करने में कोई बाधा नहीं है, बारह भावना का पाठ पढ़ो आप, बहुत अच्छी बात है, मेरी भावना का पाठ चलना चाहिए। आपके सबके, हर महिला के पास मोबाइल है, बटन दबाओगे और सब तैयार है। वो दुरुपयोग तो बहुत हो रहा है, सदुपयोग कितना कर रहे हो उस मोबाइल का आप। हमारे महाराज उसको बोलते हैं झुंझुना, उस झुंझुने का आप उपयोग कितना कर रहे हो बताओ तो, हैं। अब कल भी इससे बहुत हमने बात वहाँ पर बोली थी। तो आप उस समय, जिस समय आप ये मान के चलना, आप कर्तव्य कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, कर्तव्य कर रहे हो, वो कर्तव्य है आपका। उस कर्तव्य को निष्ठा और लगन और आस्था के साथ बस रोटी बनाना है, ये नहीं मैं जो बना रही हूँ उस उसमें भावों को भी डालना है, संप्रेषण को भी डालना है। हम बार बार बोलते हैं कि किसी के घर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि वाह उस दिन की सामायिक ही अलग होती है। क्या कारण है? वही आहार, कोई ऐसा तो नहीं है हमको कुछ दूसरा दिया आपने, वही रोटी वही दाल, वही, कोई चेंज तो होता नहीं हमारे आहार में। लेकिन क्या कारण है कि हमारी सामायिक बहुत अच्छी हो रही है, विशुद्धि बढ़ रही है, आहार लेते लेते विशुद्धि बढ़ रही है, और आने के बाद भी ऐसा लग रहा है कि हाँ बस बैठे रहे उठे नहीं। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद वो श्रावक के भावों, उसने इस भावों से बनाया, वही दाल वही रोटी में परिवर्तन क्या है? तो परिवर्तन है आपके परिणामों में, आपके भावों की निर्मलताओं में। आपने उन परिणामों से, उन भावों से हमें दिया है और बनाया है और हमने लिया है, तो आज हमारा परिवर्तन हो रहा है। क्योंकि हमारे यहाँ सबका महत्व द्रव्य क्षेत्र काल भाव भाव, तो द्रव्य का भी महत्व है। जैसा आप द्रव्य दे रहे हैं उस द्रव्य के माध्यम से हमारे अंदर जो है वरुणाएँ आती जा रही हैगी। और तीसरा जो, दूसरा जो बिंदु है, वो दूसरा बिंदु क्या है? दूसरा बिंदु विवेक शक्ति। पहली, दूसरा बिंदु है विवेक शक्ति। ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है विवेक शक्ति। ये विवेक आपके अंदर है कि नहीं? अगर आप एक आदर्श गृहिणी हैं, अगर आप बहुत अपने परिवार का नेतृत्व करना, करने की क्षमता आप में है, लेकिन क्षमता में विवेक शक्ति का होना बहुत ज़रूरी है। जिस प्रकार से आप भोजन खाते हैं तो बहुत सोच समझ के खाते हैं कि क्या खाना क्या नहीं खाना है ना, बहुत अच्छा देखते हैं कि किससे स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। उसी प्रकार विवेक शक्ति मतलब क्या? विवेक शक्ति का सीधी सीधी परिभाषा ये, क्या सुनना, क्या देखना और क्या बोलना। क्या सुनना, क्या देखना और क्या बोलना, बस इसका विवेक रख लो आप। अगर ये विवेक, क्योंकि आप आइडियल पर्सन हो, आप एक आदर्श हो, आप एक नेतृत्व की भूमिका में बैठे हो, तो आपका देखना, आपका सुनना और आपका बोलना, ये तीनों बहुत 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 महत्वपूर्ण है। तो आपके इसमें आप जागृति रखना, वही सुने, वही देखें और वही बोलें जिससे आपकी गरिमा को खतरा ना हो।
जिससे आपकी गरिमा को खतरा ना, वही देखें वही सुने, ध्यान रखना, और वही बोलें। क्या बोल रहे हो विचार तो करो आप। अगर मान लीजिए आप क्या बोल रहे हो, मैं एक नियम दो तो देता हूँ, एक नियम और देता हूँ हमेशा सबको, जितनी भी माताएं बहनें हैं उनको ये नियम बिल्कुल पक्के से देता हूँ। अगर मुझसे कोई बोलता है कि महाराज जी कोई नियम दो, तो मैं उसको ये नियम जरूर देता हूँ कि एक नियम ले लो। तो आप बोलोगे माला का दोगे महाराज, पूजन का दोगे महाराज, स्वाध्याय का दोगे? नहीं, मैं ये नियम नहीं देता। ये नियम आप मुझसे लो तो मैं दूंगा, आप मुझसे लो तो मैं दूंगा। मैं ये नियम देता हूँ कि एक काय सर कर लो, चाहे जो हो जाए, अपने परिवार की बात अपने मायके में नहीं करना। ये नियम देता हूँ मैं कि अपने जैसे वो दो नियम दिए थे कर्तव्यों का और अच्छाइयों का, उसी प्रकार तीसरा ये नियम देता हूँ मैं कि कर्तव्यों की लिस्ट बनाओ और अपने परिवार की अच्छाइयों को बताओ। और तीसरा ये कि भैया कुछ भी हो जाए अपने परिवार की बात अपने माता पिता को या कोई को नहीं करना, बताना मत कि मेरा पति ऐसा है, मेरी सासू ऐसी है, मेरे ससुर ऐसे हैं, मेरे देवर ऐसे हैं, मेरी जेठानी ऐसे हैं, मेरे जेठ ऐसे हैं, ये कभी नहीं करना। ये नियम देता हूँ। अगर आप विचार तो करो, आप उनकी बुराई कर कर आप अपने खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, और उनको बताकर होगा क्या? चिंतन करना, आप, आप मंथन करना, खुद का भी आप, स्वयं का भी आप अंतरंग को खराब कर रहे हो और सामने वाले को भी टेंशन में डालो। आप अपनी माँ को बता रहे हो कि मेरे पति ऐसे, मेरे सासू ऐसी, वो भी टेंशन में हो रही है, आप तो हो ही रहे हो, उसका भी जो है क्या हो रहा है, आदरो ध्यान हो रहा है और आपका भी हो रहा है, आप दोनों को परेशान कर दो। तो ध्यान रखना, क्योंकि बदल सकते नहीं हो और बदलाहट क्या हो पाएगी, नहीं हो पाएगी, लेकिन आप अपने आप को इन छोटी छोटी बातों को लेकर, होती इतनी सी है बात, होती इतनी सी है बात, लेकिन आप उतनी सी बात को आप बताकर वो बात को की साइज आप खुद डिपेंड, आपके ऊपर डिपेंड है, वही बात आप बहुत बड़ी कर सकते हो और वो बात आप सुनकर निकाल सकते हो, सुनकर आप बाहर कर सकते हो, उसी बात को, उसी परिस्थिति को आप सुनकर बाहर कर सकते हो। लेकिन नहीं, आप वो सब बातें अपने परिवार में शेयर करते हैं तो ध्यान रखना, सब करना, किसकी बुराई कर रहे हो, अपने पति की, हैं, जिनके साथ हमें अंतिम सांस तक रहना है, उनकी कहाँ हम बुराई कर रहे हैं, क्यों उनके अंदर दुर्गुण देख रहे हैं, क्यों हम उनके पीछे पड़े? नहीं, बिल्कुल नहीं। हम चाहे जो हो जाए सब कुछ करेंगे, लेकिन अपने परिवार की बात कभी भी किसी से नहीं कहेंगे। आदर्श नारी रहेंगे, कभी नहीं कहना। लेकिन बहुत कम ऐसी बहुएं होंगी यहीं बैठी हुई इतनी सारी जिनने सास का भी जीवन अभी जी रही हैं, बहू का भी जिनने जीवन जिया है, शायद ही कोई होगी जो अपने सास को कहती होगी कि ये मेरी माँ के समान है। कोई नहीं कहेगी। अब लगता होगा कि मतलब आप कह रहे तो बहुत अच्छी बात है, हमेशा कहना, अंदर से कहना, बाहर से नहीं, दिखावे के साथ नहीं कि नहीं मेरी माँ जो है, मैं मेरी माँ से ज़्यादा अपनी माँ को मानती हूँ। अब आपको क्या है, और सासुओं को भी ध्यान रखना चाहिए कि बेटी के समान उनको समझे, उनको बेटी मानेंगे जब भी तो मिलेगा। तो ये बात विशेष ध्यान रखना, चाहे जो हो जाए, ये विवेक शक्ति रखना, अपने परिवार की बात कभी भी नहीं बोलना। समय हो रहा, लेकिन एक आचार्य श्री जी की बहुत अच्छी बात आचार्य भगवान की हैगी कि आचार्य श्री जी ने बोला था, हम लोग जब मूलाचार पढ़ रहे थे तो मूलाचार पढ़ते वक्त आचार्य श्री जी ने बोला था कि जानने, देखने, बोलने, ये तीन चीज़ थी। आचार्य श्री ने दो और जोड़ दी, सोचने और करने के पहले उद्देश्य को निहार लें। सब कुछ आ गया इसमें, समस्त चीज़ें आ गई, जानना, देखना, बोलना, सोचना और करना, उसके पहले उद्देश्य को निहार लें। ये अपने अपने पक्ष में ले सकते हो। ये हम लोगों के लिए बताया था, हम लोग मुनि बने हैं तो मुनियों को देखना है कि आपका उद्देश्य क्या है, उस उद्देश्य में जानना, देखना, बोलना, सोचना और करना, ये पांचों चीज़ों का बहुत महत्व है। तो आप अपने परिवार में हैं तो आपको क्या देखना चाहिए, क्या देख रहे हो आप? दोस्त देख रहे हो, टीवी देख रहे हो, उस टीवी में क्या आ रहा है, क्या जान आप, क्या आ, आप जो देख तो रहे हो, फिर उसके बाद क्या बोल रहे हो आप, दूसरों की बुराई को देखकर बोल रहे हो, क्या जान रहे हो आप? और जानने से होगा, मान लो आप जान रहे हो, टीवी न्यूज़ देखी, अब वो आपके क्या काम की, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन भी गया तो आपको क्या मिलेगा उससे? कुछ मिलना है क्या? कुछ नहीं मिलना ना। आपके सोचने से भी, आप सोच भी रहे हो, क्या बातें सोच रहे हो, उन, उस, उन, उन सोचने के माध्यम से आपका क्या भला होना है, और कर भी रहे हो तो क्या कर रहे हो? जो, जो मैं कर रही हूँ, क्या मेरा उद्देश्य है, उस उद्देश्य को निहाल फिर करें। इस पर और एक बहुत अच्छा दृष्टांत, लेकिन समय अपना हो गया है, उसको मैं कल आपके बीच में रखूँगा। बहुत अच्छी बात है कि आचार्य भगवान का हम प्रतिदिन आपके सामने कुछ ना कुछ संस्मरण और कुछ ना कुछ बात रखते ही हैं। तो आचार्य श्री जी की वो बात सन उन्नीस सौ पचहत्तर की जो अपनी चर्चा चल रही थी कि आचार्य भगवान पहले प्रवचन करते थे, तो उन प्रवचनों के पहले वो तैयारी करते थे। मतलब तैयारी से तात्पर्य ये कि वो कुछ ना कुछ कविताएं बनाते थे, वो कविताएं ना छपी है ना कुछ है। अब वो उन्नीस सौ पचहत्तर की उनकी जो डायरी थी, उस डायरी में कमल कुमार जी बड़जात्या अजमेर वालों ने वो सब ली थी। दो कविताएं और दो चीज़ आपको सुना दी थी, और कुछ उन्होंने जो उतारी थी वो और सुना रहा हूँ कि रग रग से करुणा झरे, रग रग से करुणा झरे दुखी जनों को देख, चिर्रिपु लखना नयन में चिंता रुद्र की रेख। मतलब क्या, रग रग से करुणा झरती हैगी, किसको देखकर? दुखी जनों को देखकर। और चिर्रिपु लखना नयन में, और क्या आंसू आ रहे हैं नयन में, और चिंता रुधिर की रेख, यहाँ के अपना रुधिर है वो कैसा हो रहा है, चिंतित हो रहा हैगा। फिर एक और लिखी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है जो लोग पूजा कर रहे हैं उनके लिए। पूजा हमने की सही, पूजा हमने की सही, किए बहुत ही पा, पाठ, फिर भी सत्य नहीं मिला, खुली न मन की गांठ।
खुली ना, फिर भी सत्य नहीं मिला, खुली ना मन की गांठ। और एक और, सुनते सुनते शास्त्र को, सुनते सुनते शास्त्र को बगिर, बगिर मतलब समझते ना कान, तो बोले सुनते से सुनते शास्त्र को बगिर हो गए कान, फिर भी तृष्णा ना मिटी प्रयाण पथ पर प्राण। आपके अभी भी तृष्णा नहीं मिट रही है, खाना नहीं छूट रहा है, दूसरे विषय नहीं छूट रहे हैं, अब खूब सुन रहे हैं लेकिन कहाँ सुन कुछ नहीं रहे। और एक और, और फिर बाकी की तीन चार कल सुना देंगे। उस पथिक की क्या परीक्षा, उस पथिक की क्या परीक्षा जिसे पथ में ना, जिसके पथ में शूल ना हो। क्या बोला? उस पथिक की क्या परीक्षा जिस पथ में शूल ना हो, उस नाविक की क्या परीक्षा जिसे, उस नाविक की क्या परीक्षा जिसे के प्रभाव प्रतिकूल ना हो, मतलब जिसकी नदी प्रतिकूल नहीं आ रही, हवा अगर प्रतिकूल, क्या परीक्षा। तो बस आपके भी अगर मान लो जीवन में कुछ शूल ना हो तो क्या परी, उसकी कोई परीक्षा ही नहीं। परीक्षा तो जब है नियम लिया और परीक्षा हो, सहज भाव से क्या होता है। बोलिए आचार्य भगवान विद्यासागर जी महामुनि राज की।